हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज के लिए एक बहुत बड़ी अपडेट जो है आपके लिए लेके आया हूँ और आप सभी जितने भी स्टूडेंट्स हैं हरियाणा के जिन्होंने सीईटी का एग्ज़ाम दिया है उनके लिए दोस्तों ये बहुत बड़ी खबर है। मंत्रिपरिषद की जो है वो बैठक है चार जुलाई को सुबह ग्यारह बजे, जैसा आप नोटिस पे सामने देख भी सकते हो। आप क्या होगे भाई, मंत्रिपरिषद की बैठक है तो हम हमें इससे क्या लेना देना। तो दोस्तों ये आपके लिए जो है ये बैठक होने जा रही है। जी हाँ, ये बैठक दोस्तों होने जा रही है चार जुलाई को, हरियाणा कैबिनेट की बैठक। और इसी दिन दोस्तों जो है बहुत बड़ी डिमांड जो है स्टूडेंट्स की, जिन जिन्होंने बहुत संघर्ष किया, जगह जगह आंदोलन करे, प्रदर्शन करे अपनी मांग को लेकर। मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों CET Qualify को लेकर। जी हाँ, CET Qualify को लेकर दोस्तों आखिर बच्चों की जीत हुई है। क्यों जीत हुई है? क्योंकि सरकार इतने आपकी मेहनत ने, इतने संघर्ष ने सरकार को इसके ऊपर बात करने के लिए मजबूर कर दिया है। तो दोस्तों आप देख सकते हो जैसा स्क्रीन पर ये बैठक है और एक और मैं आपको दिखा देता हूँ। ये दोस्तों यहाँ पर भी लिखा हुआ है हरियाणा मंत्रिपरिषद की बैठक चार जुलाई को डेट फिक्स हुई है, जो कैबिनेट की मीटिंग है। ग्रुप सी में चार गुना अभ्यर्थियों को बुलाए जाने पर होगी चर्चा। जी हाँ, ये बहुत बड़ी खबर है क्योंकि जहाँ आप दोस्तों अपनी बातें जो है सामने रख रहे थे नेता मंत्री विधायक के सबके सामने, अब दोस्तों वही मेन जो कैबिनेट की बैठक होती है उसमें दोस्तों इस मुद्दे पर चर्चा होगी। ये आपकी पहली जीत है। पहले ये सभी को, आप सभी को बहुत बहुत जो है शुभकामनाएं इसके लिए देना चाहता हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा संघर्ष किया है इतनी गर्मी में, इतने पसीने में सभी बहन भाइयों ने मिलके जो मेहनत की है। और मेहनत दोस्तों कभी भी जो है बेकार नहीं जाती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आपने कोशिश की और आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। CET Qualify के ऊपर जो है वो मीटिंग, वो सभी मंत्री जो है वो बात करेंगे चार जुलाई को, जिसमें हमारे मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर भी जो है मौजूद होंगे। अब दोस्तों मुद्दा क्या CET Qualify का मुद्दा है, जैसा आप सभी को पता है, क्योंकि कोर्ट में जाके स्टूडेंट, टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स जो है उनको भी पता है, सभी को भाई चेयरमैन साहब को पता है कि कोर्ट में जाके टेक्निकल वाले स्टूडेंट्स क्या कर रहे हैं, कोर्ट में जा रहे हैं और जो है सीईटी मेंस में जो है बैठने का उन्हें कोर्ट के द्वारा मौका दिया जा रहा है। कोई भी साथी कोर्ट में चला जाता है, वो एप्लीकेशन लगाता है और वो कोर्ट के थ्रू जो है उनको सीईटी मेंस में जो है एग्ज़ाम देने के लिए उनको अलाउ कर देता है कोर्ट। तो इसी को देखते हुए दोस्तों जो है बहुत बड़ी डिमांड, जैसे पता है बहुत बड़ा मुद्दा है ये CET Qualify का, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट्स की उम्मीद टिकी हुई है, काफ़ी धरना प्रदर्शन जो है इसको लेकर हो चुका है। तो ये जीत कह सकते हैं हम स्टूडेंट्स की, क्योंकि इसके ऊपर CET Qualify के ऊपर बात है। कुछ ना कुछ दोस्तों सरकार को पता चल गया, अगर हम क्वालिफाई नहीं करेंगे तो ये बातें दोस्तों सरकार के अगेंस्ट जाएगी, अगर CET Qualify नहीं करते हैं तो। लेकिन इस मीटिंग में CET Qualify का जिक्र होना बहुत बड़ी बात है। और यहाँ से दोस्तों एक बात तो श्योर है, मैं भी कह सकता हूँ कि यहाँ से कुछ ना कुछ दोस्तों पॉजिटिव न्यूज़ आपके लिए निकल के आएगी इस मीटिंग के बाद। शायद CET Qualify की घोषणा हो जाए और सभी को मौका मिल जाए जिसने CET Qualify किया है, एग्ज़ाम दिया है सीईटी का, और क्वालिफाई करने के बाद उसे दोस्तों मेंस में बैठने का मौका मिल जाए। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो चार जुलाई तक का वेट करें, क्योंकि सभी की नज़रों में ये मुद्दा बना हुआ है। हर एमएलए, हर मंत्री, हर विधायक, हर किसी के नॉलेज में ये मुद्दा है CET Qualify का, क्योंकि पूरे हरियाणा में इसकी गूंज उठी थी CET Qualify की। तो ये खबर दोस्तों आज आपने विभिन्न सोशल मीडिया पर देख भी ली होगी। और अब देखते हैं दोस्तों चार जुलाई का इंतजार रहेगा, उस मीटिंग में क्या नतीजे निकल के आते हैं CET Qualify को लेकर। तो आप सभी पॉजिटिव रहें, पॉजिटिव रहोगे तो कुछ अच्छा मिलेगा। कभी भी नेगेटिव मत सोचा करो जीवन में, क्योंकि हमेशा पॉजिटिव सोचोगे तो आप आगे बढ़ते रहोगे। ज़िंदगी में कभी भी आपका कोई भी आपका रास्ता नहीं रोक सकता। जैसे आप अपनी मंजिल की तरफ जाओगे, बस आपको पॉजिटिव रहना, अपने आप को मोटिवेट करना है। तो ये खबर मैं लेके आया था दोस्तों सीटी के ऊपर कि सीटी की जो है चार जुलाई को मीटिंग होगी कैबिनेट में, उसमें सीटी के ऊपर चर्चा होगी, क्या इसको क्वालिफाई किया जाना चाहिए, इसमें विद्यार्थियों की किस तरह जो है मदद हो सकती है और सरकार इस स्तर पर जो है क्या एक्शन ले सकती है क्वालिफाई को लेकर। तो वो बाद में देखते हैं, चार जुलाई तक का अपना वेट करें और आगे तैयारी करते रहें। तैयारी मत छोड़ना, क्योंकि इस बार नौकरी आपको दोस्तों सौ परसेंट मिलेगी जिसने मेहनत की है, क्योंकि काफ़ी मेहनत कर रहे हो। और समय दोस्तों सब चीज़ें समय के हिसाब से मिलती है, जो इस समय का सदुपयोग कर गया, जो समय का यूज कर गया सही ढंग से, वही दोस्तों जो है आगे बढ़ता है, नौकरी लगता है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.